हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम ई श्रम कार्ड के बारे में top ten most important major point discuss करेंगे। पहले बात कर लेते हैं ई श्रम कार्ड है क्या। तो दोस्तों, यह ई shramik card असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले मजदूरों का एक आईडी कार्ड है, जिसके अंतर्गत एक वर्कर की व्यक्तिगत जानकारी के साथ साथ उसकी शिक्षा, कौशल और व्यवसाय के बारे में सभी जानकारी इस ई श्रम कार्ड के अंदर दर्ज होगी, जिससे सरकार इस डेटा की मदद से मजदूरों के लिए सही योजनाएँ और रोजगार के अच्छे अवसर उपलब्ध करा पाएगी। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुछ मेजर पॉइंट्स की। नंबर वन, यदि कोई व्यक्ति असंगठित क्षेत्र में काम करता है और उसने अपना ई shramik card बना रखा है तो सरकार आने वाले समय में उसके बच्चों को सीधा छात्रवृत्ति दे सकती है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करे बगैर ना जाएं। नंबर दो, अभी देश में सभी लोगों को एक समान मात्रा में राशन मिलता है, चाहे वह असंगठित क्षेत्र में काम करता हो या ना करता हो, लेकिन जिनके पास ई shramik card होगा उनके डेटा के आधार पर अन्य लोगों की तुलना में मजदूरी करने वाले लोगों को शायद अधिक मात्रा में राशन मिल सकता है। नंबर तीन, ई shramik card के अनुसार सरकार आपकी योग्यता, आपके अनुभव के हिसाब से आपको कार्य दे सकती है, जिससे कि रोजगार के अवसर खुलेंगे। नंबर चार, ई श्रम कार्ड के फायदे आने वाले समय में पीएम आवास योजना के तहत उनको मकान भी दे सकती है। नंबर पाँच, ई श्रम कार्ड के लिए अप्लाई करने पर आपको पीएम सुरक्षा बीमा योजना का लाभ भी मिलेगा और एक साल तक सरकार इसका प्रीमियम भी भरेगी। नंबर छः, भविष्य में यदि सरकार वर्कर्स के लिए कोई योजना लाती है तो उसका सीधा लाभ वर्कर्स को मिलेगा। नंबर सात, ई श्रम कार्ड के तहत आने वाले समय में सरकार चाहे तो आपको बगैर ब्याज के लोन भी मुहैया करा सकती है। नंबर आठ, ई श्रम कार्ड बनने के बाद सरकार आपको पाँच सौ रुपये पर कार्ड के हिसाब से आर्थिक मदद भी प्रोवाइड कराएगी। नंबर नौ, ई श्रम कार्ड का लाभ उन्हें मिलेगा जो ईएसआईसी और ईपीएफओ का सदस्य नहीं होंगे। नंबर दस, जो लोग इनकम टैक्स भरते हैं उन्हें भी इस कार्ड का लाभ नहीं मिलेगा और कार्ड बनवाने की आयु सीमा पंद्रह साल से लेकर उनसठ साल यानी कि 59 इयर्स तक है। तो उम्मीद करते हैं इससे आपके कई सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। अगर हाँ तो प्लीज़ वीडियो लाइक ज़रूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।